पहले सबी कार्यकरता जुड़ने का प्रहत्न करें, फिर आज लाइफ आने का उद्देश मैं बताऊंगा भारत देश के सबी गवखतों को, हिंदु वीरों को, मेरी ओर से जै स्री राम गवमाता की जै जिस प्रकार से, पिछले दस दिन से, त्यलंगाना में गवरक्षा का एक अभियान चाड़ रहा है और इस अभियान में तक्रिबन 1100 से अधिकल गवमा के बच्चों को, गवमा के बेटों को और गवमाताओं को बचाया गया बहुत संगर्ष करना पड़ा इस अभियान में कुछ अपने लोग साथ दिये तो कुछ अपने लोग साथ नहीं दिये लेकिन त्यलंगाना राजजी की सरकार ने पूरी ताखत लगा दी कि किसी भी हाल में हमें रोखना है ऐसा अक्षणिंत्र किया गया त्यलंगाना राजजी की सरकार दोरा और गव हत्याइं होना है गव मा के बेटों का कतल होना है ऐसी सोचकर जो भी कसाई गव मा के बेटे को ले जाता है उसको पोलिस प्रोटेक्शन भी हमारे तिलंगाना में दिया जा रहा है पोलिस के माध्यम से तिलंगाना राज जी का जो होम मिनिस्टर है होम मिनिस्टर साब का ये बयान है कि गाय छोड़कर गाय के बेटे को काट सकते है ये हमारे तिलंगाना राज जी के होम मिनिस्टर का बयान है साथी साथ मैं होम मिनिस्टर सापको भी ये कहना चाऊंगा कि आप एक होम मिनिस्टर तेलंगाना राज के पहले रूल्स एंड रगुलेशन क्या है वो आपको जानने की अवशक्ता है हर राज में गवरक्षा के लिए गाय को नहीं काटे ऐसा एक आक्ट बना आ जाता है तेलंगाना के लिए 1977 एक आक्ट है आक्ट के अनुसार गाय बचडा बैल विल्कूल भी नहीं काट सकते लेकिन तिलंगाना में घटिया वोड बैंकी राजनितियां पर चल रही है और तिलंगाना के सभी हिंदू राजनेताएं तिलंगाना राज जी के सभी हिंदू विदायक सांसद चूडियां पेनकर घर में बैटे हैं कुछ तो लोग कॉमेंट करें कि राजा सिंग होना बुलकर वातावरन खराब करने का प्रैत्न कर रहा है तो मैं उन हरामियों को कहना चाहूंगा कि एक बार वोल सिटी पुराने शहर में एक रौन मारे वहाँ पर कितनी हजार संक्या में गव मा के बेटों को काटने के लिए रखा गया है एक बार तुमारी अगर दम है तुमारे में तो एक बार रौन मार के आओ तुम्हें पता चलेगा कि कितनी गव माताओं का उनके बेटों का कतल करने के लिए वहाँ पर रखा गया है बकर इद में गौमा के बच्चों का खून तलंगाना में बाएगा हमारा तो अभियान जितना हो से के उतना मैंने कोशिश की मैंने लड़ाई लड़ी लेकिन कल दो पोली सेशन में जिन कारेकरताओं को लेकर मैं गवरक्षा का अभियान कर रहा था उन कारेकरताओं को टार्गेट करके मंगलाट पॉलीशेशन अबजल गंज पॉलीशेशन में उन कारेकरताओं के ओपर फेक एफायर किया गया यानि किसी भी प्रकार का कोई संबंद नहीं है ऐसे कारेकरताओं को एडेंटिफाई करके उनके ऊपर एफायर किया गया सो कल एक पॉलीशेशन में यानि अबजल गंज पॉलीशेशन में जैसा ही मुझे पता चला मैं तुरंट गया ACP मैडम ते उनसे मैंने बात की कि क्यूं हमारे कारेकरताओं को लाया गया तो ACP मैडम बोले कि हम सजेस्ट इनकोरी के लिए उलाए और छोड़ दींगे लेकिन दूसरे दिन पता चला कि उनकारेकरताओं के ओपर यानि दस धाराएं लगाकर दस सेक्षन लगाकर उनके ओपर FL कर दी लेकिन सबसे बड़ी ताजब की बाद यह है कि मैं इस शेत्र का विधाय और वो पॉलिस सेशन मेरे शेत्र में जैसा ही हमने वहाँ पर बात करके हम चले गए नेक्स दे एवन में यानि उनकारेकरताओं के साथ एवन में विधायक का नाम यानि मेरा नाम भी इंक्लूट कर दिया गया कि राजा सिंग भी उस लड़ाई दंगे फसाद में इन्वाल था अरे भई मैं पॉलिस वालों को एक कहना चाहूंगा कि राजा सिंग के उपर अगर केस बुक करना ही है तो एक बार कह दो तो छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे केस नहीं एक जवर्दस शालीड केस यानि पुरा देश चिल जाए ऐसा केस मैं कर सकता हूं हिम्मत है मे लेकिन मैं नहीं चाहता हूं कि मौब लिंचिंग हो किसी प्रकार का कोई दंगा फसाद हो हमारे तलंगा नामें लेकिन पुलीस खुद चाहती है कि त्लंगा में दंगा That Jerry पॉलीस खुद चाहती है क्योंकि इसलिए पॉलीस एक वातुराहन को रोकर 15 घॉल में टाला जाए उनके जूटे आरफ लघा कर दिए केस बुक किया जा रहा है यह वात आरण तिलंगा ना में चल रहा है तो मेरे भाईयों कल सवरे दस बजे मैं सिटी कमिश्र आफिस के पास भू करताल में बैठने वाला हूं और भू करताल करने का मेरा उद्देश है कि जो फेक केस हमारे गव रक्षकों के उपर लगाए गए वो तुरण सारे सारे केस हटाए जाए। दůसरा जितना बी जो पुराने शेहर में जो गव मा के बच्चों को काटने के लिए रखा गया वो सारे के सारे गव मा के बच्चों को पकड़ के गव शाला के रखे। ये मेरी डिमांड है, साथ इसन उन गव मा के बच्चों वो जो भी कसाई काटने के लिए लाया है, उसको भी आप अरेश करना है, ये मेरी डिमांड है, ये मस्तों चोड़, कि राजा सिंग एक दिन बढ़ेगा, खामूश हो जाएगा, आमरन अंशन पर बढ़ूँगा मैं, अगर आप मुझे वहां अरेश करते हैं, आप जहां कहीं भी रखते हैं, वहां मेरा अंशन प्रारम रहेगा, आप जितने दिन मुझे पुलिस सेशन में रखते हैं, उतने दिन मेरा अमरन अंशन प्रारम रहेगा, तब तक के मेरे कार्यकरतों के उपर से आप केस नहीं हट सकते हैं और उनको बचाना ऐसी मैं डिमैंड करता हूं और जब तक मेरी गोमा के बच्चे नहीं बसते हैं तब तक मैं अंचन पर बैठूँगा कल से मेरे भाईयों, भूछ सारे लोग मेरे साथ फेस्बुट पर जुड़े हुए है Mेरे पेश से जुड़े हुए है मैं प्राठ्ना करता हूँ के बकरी एद के दिन 블ляग डे हमें गोशित करना है बकरी ईद के दिन कोई भी हिंदू, कोई भी गोवत भोजन नहीं करना है अपने शेत्र में चाहे हो किसी भी राजज का क्यूं नहों ró अपर एक दिन का आप भूखरताल का कारेकरम रखिये समर्तन कीजिए क्यूंकि जो गव के वारे में नहीं सोसते जो भि कुई काटने ले जाता है अगर हमारे गवर रक्षण कोँ उनका सामना हो जाता है अगर गव रक्षकों को द्वारा अगर उनका कुछ हत्या या कुछ कांड हो जाता है तो कितने नेता ही नेरो होते रोड, रोडों पेर, कैंडिल मार्च, कहीं लोग गव हत्यारों के समर्तन में कैंडिल मार्च निकालते हैं लेकिन गवरक्षकों के समर्तन में बहुत कम लोग आवाज उठाते हैं सो मैं मेरे पद को यानि भारते जन्ता पार्टी के पद को भी मैंने छोड़ दिया है छोड़ कर आज मैं गवरक्षा के लिए आवाज उठाया हूँ मैं चाहूंगा के पुरे भारत देश के मेरे गवरक्षक सब के सब लोग एक सुर में अगर हम आवाज उठाएंगे तो मैं चाहूंगा जो नेताय आज भैरे बन चुके है जो नेता है आज भेरे बन चुके है और गव माता का खून जिस प्रकार से धर्ती में गिर रहा है कम से कम उनकी आग खुले उनकी आग खुले और गव माता को राष्ट ये पशु घोशित करे गव माता को राष्ट ये माता जब तक घोशित नहीं करना है ये लोग नहीं करते हैं, हमें आवास उठाना ही है फिर से एक बार कल से मैं अंशन भू करताल पे बैठने वाला हूँ सभी मेरे हिंदू भाई बंदों से निविधन है कि आप सब का साथ और आप सब का प्यार मुझे अवशकता है बोलो भारत मता की जे, गव मता की जे